ये notice मुझे कल रात आठ बजे मिली है और ये मामला ये हुआ है कि अभी आप लोगों ने भी देखा होगा Kanpur Dehat में एक कांड हुआ है जिसमें बुलडोजर चला दिया जाता है उनके घर पे और माँ बेटी जिंदा जल जाती हैं। तो मैं एक लोक गायिका के रूप में जो है मैंने हमेशा से अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करने का कोशिश किया है। मैं लगातार लोकगीत के माध्यम से सरकारों से सवाल पूछती रही हूँ। तो ये कोई पहली बार नहीं हुआ है कि मैंने UP mein ka ba करके सवाल पूछा। उससे पहले भी UP में इलेक्शन था, उस टाइम पे भी मैंने सवाल पूछे थे जिसका जवाब अब तक वो लोग दे नहीं पाए। ये क्या जवाब दे पाएंगे, अभी भी जवाब तो दे नहीं पाते, ये notice दे देते हैं। तो उस चीज़ पे इनको बड़ा मिर्ची लग गई कि भाई ये कैसे हो सकता है। तो अंबेडकर नगर जहाँ पे मेरा ससुराल है, दो दिन पहले जा कर के वहाँ पे मेरे ससुर जी को notice थमा दिया। फिर वहाँ से बात नहीं बनी तो पूरी फौज एकदम से लद के, जैसे नहीं किसी बहुत बड़े क्रिमिनल को पकड़ने जाते हैं, और झूठ ये बोला। सबसे पहले मेरे हस्बैंड को कॉल करते हैं और ये कहते हैं कि मैं ना यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहती हूँ। एक महिला फ़ोन करती हैं और हिमांशु जी आप तो क्योंकि यूपीएससी की कोचिंग कराते हैं तो आपको बड़ी जानकारी है, मुझे कुछ आपसे गाइडेंस लेनी है सर, आपसे ऐसे करके बात की। तो हिमांशु भी बड़ा कंफ्यूज हो गए कि भैया किससे नंबर मिला, कौन आपको ऐसे बोला है। तो हम हमको कहीं से भी नंबर मिला है, हमको बस आपसे गाइडेंस चाहिए, आप एक बार मिल लीजिए, ठीक है। फिर हिमांशु ने बोला नहीं ऐसे तो मैं नहीं आ सकता हूँ किसी से भी मिलने। फिर पंद्रह मिनट बाद कॉल आता है कि हम Kanpur Dehat से बोल रहे हैं, फलाना दरोगा बोल रहे हैं, हमारी पूरी टीम आई हुई है, ये notice रिसीव कर लो। तो हमने कहा कि भैया सबसे पहले तो आप अपनी विश्वसनीयता खतरे में डाल रहे हैं, मुझे क्या पता उधर आप कौन है, है ना। एक तो पहले आप झूठ बोल करके ये सारी चीजें कर रहे हैं। हमने कौन सा इतना बड़ा अपराध किया भाई कि आपको इतना बड़ा झूठ बोलना पड़ रहा है कि हम ये बोल रहे हैं यहाँ आ जाओ, है ना। एक बड़ा ही अजीब तरीके का आपको दबाव बनाना। फिर बात हुई तो हम लोग भी, तो हम लोग थोड़ा सा मतलब बच रहे थे क्योंकि हाँ ऑब्वियस सी बात है, डर तो जाता ही आदमी कि भाई हमने क्या ऐसा किया है कि पुलिस की ऐसे। और मेरी अभी शादी को यकीन मानिए आठ महीने हुए हैं और UP bihar में बड़ी बहुत बड़ी बात मानी जाती है घर में इस तरह से पुलिस दरोगा का आना। मेरे ससुर जी कितने परेशान हो गए हैं कि बेटा क्या हुआ है। तो मैंने कहा कुछ नहीं पापा, आप चिंता मत करिए, कोई इतनी बड़ी बात नहीं हो गई है। ये लोग <clears throat> वहाँ पे भी पूरा एकदम जीप भर के गए हुए थे।
कितने पुलिस के लोग आए होंगे? और यहाँ आपके पास?
हाँ, यहाँ पे भी छह सात लोग आए हुए थे।
अच्छा, ये बताएं कि notice में लिखा क्या है?
Notice में देखिए, ये तो है मेरे पास notice, बड़ा ट्रिकी तरीके से सवाल पूछा है जिसका जवाब मैं बिना वकील से बात किए नहीं दूंगी। इसमें देख लीजिए, आप भी देख लीजिए इसमें क्या सवाल है, है अथवा नहीं, आप हो या नहीं, आपने गाना गाया है या नहीं टाइप। इतना दिमाग लगा करके सवाल तैयार किया गया है कि आप हाँ बोलो तो फंसो, ना बोलो तो फंसो टाइप। तो बिना वकील से बात किए मैं किसी भी सवाल का जवाब नहीं देने वाली हूँ।
अच्छा, वकील से आप बात करेंगी, लेकिन आपने अभी तक जो गाने गाए हैं, आपने कहा कि सरकार के खिलाफ आप हमेशा आवाज उठाती रही हैं, लेकिन क्या आप ऐसा नहीं है कि एक पॉलिटिकल थॉट रखती हैं नेहा जी?
नहीं, देखिए हम क्या बोलते हैं, हम वोट करते हैं आपको, आप जो है मेरी वजह से, हम सब की वजह से सत्ता में है, तो हाँ बिल्कुल आपका अपना थॉट होता है। बाकी मैं एक लोक, मैंने हमेशा से कहा है कि मैं खुद को लोक गायिका कहती हूँ। लोक गायिका मैं मतलब जो आम जन की बात आम जन के गीत गाती हूँ, आम जन की समस्याओं के गीत गाती हूँ।
लेकिन उस समस्या में आप ऐसा नहीं होता कि किसी एक पर्टिकुलर सरकार को ही टारगेट करती हैं?
उत्तर प्रदेश एग्जैक्टली उत्तर प्रदेश में अभी किसकी गवर्नमेंट है?
एक
बीजेपी की है। सवाल मैं किससे पूछूंगी? सपा से पूछूंगी? नहीं ना, सवाल उसी से पूछा जाएगा जो सत्ता में होगा। अब आपको लग जाती है मिर्ची तो मैं क्या करूं?
तो अभी आप अब अगला कदम क्या उठाएंगे?
अगला कदम सर, बिना वकील से बात किए मैं कुछ भी नहीं उठाने वाली हूँ। तो अब इसके बारे में हमने अपने वकील से बात किया भी है, तो उन्होंने बताया कि जैसे मैं बताऊं आप वैसे करो, तो अगला कदम उनके।
notice का जवाब कब तक देने का कोई वक्त दिया गया है? आपको पेश होने के लिए कहा गया है?
हाँ हाँ, तीन दिन बाद अगर मैं notice का जवाब नहीं देती हूँ तो मेरे खिलाफ उचित कार्रवाई होगी।
दिखाइए आप जरा वो notice एक बार फिर से।
हाँ, ये notice देखिए। और उत्तर प्रदेश की सक्रियता की तो दाद, उत्तर प्रदेश पुलिस की सक्रियता की दाद देनी पड़ेगी। और कोई मामले में ये इतना सक्रिय हो या ना हो, इस मामले में तो बड़ी सक्रिय हो गई है।
ये कहना है पुलिस का कि मतलब इससे माहौल खराब हो सकता है।
हाँ जी, UP mein ka ba season-2 जो मैंने गाना गाया है, जिसमें माँ बेटी के दर्द को बयां करने की कोशिश करी है, जिसमें मैंने ये बताने की कोशिश करी है कि किस तरह से आ, क्या बोलते हैं, आ, प्रशासन की बर्बरता और ये सारी चीज़ों को दिखाने की कोशिश की है, तो उनको लगता है कि मैंने समाज में वैमनस्यता फैलाने की कोशिश करी है, सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करी है, मैंने समाज में तनावपूर्ण माहौल क्रिएट किया है।
तो neha singh rathore जिस, जिस तरीके से अब तक गाती रही वो आगे भी गाती रहेंगी।
एग्जैक्टली, मैं नहीं रुकी हूँ। UP mein ka ba season-1 जब आया था उस टाइम एकदम इनके बड़े बड़े सांसद विधायक एकदम भेड़ बकरियों की तरह चले आए थे यूपी में ई बा, यूपी में तो हर भतार बा, फलाना ढिमकाना करके। मैं तब नहीं रुकी थी, मैं अब रुकूंगी, मैं बिल्कुल नहीं रुकने वाली हूँ।